देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारे पास ये स्विच है, तो इसको कहाँ पर यूज करते हैं, किस काम के लिए किस स्विच को यूज करते हैं और इस किसमें फेस आता है, किसमें न्यूट्रल आता है, ये सारा आपको इस video में बताएंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड, हम एक एक करके सबके बारे में बताएंगे। देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारे पास जो स्विच है ये नॉर्मल स्विच है। इसमें देख सकते हैं दो टर्मिनल है, वन और टू। एक वायर इसमें आएगा मेन और इसमें से हाफ निकल के लाइट में जाएगा। तो ये देख सकते हैं, ये तो नॉर्मल है। चलिए आपको एक और दिखाते हैं। ये हमारे पास देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारे पास टू वे स्विच है। इसी को बोलते हैं टू वे स्विच। इसमें इसमें थ्री टर्मिनल होता है, वन टू और इधर एक कॉमन थ्री। तो इसको कैसे यूज करते हैं और टू वे का Connection कैसे होता है, इंटरमीडिएट का Connection कैसे होता है, इस पर video बना चुका हूँ, वो आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आई बटन में आप जाकर देख सकते हैं। और एक और हमारा channel है Usman ELECTRICAL शॉर्ट्स, अगर उसको subscribe नहीं किए हैं तो उसको subscribe कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, तो देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारा सेम स्विच है, इसमें और इसमें कोई देखने से पता नहीं चलता है। तो सिर्फ जब इसको हम पलटते हैं तब हमको पता चलता है, जब इसको हम पलटते हैं तब हमें पता चलता है कि ये दोनों स्विच अलग है, एक टू वे है, एक नॉर्मल स्विच है। तो नॉर्मल का बारे में आपको बता दिए, टू वे के बारे में भी बता दें। तो टू वे में देख सकते हैं थ्री टर्मिनल है, वन टू थ्री। तो ये हमारा टू वे स्विच है। इस तरीके से भी आप टू वे को पहचान सकते हैं, बाकी सारा सेम है। तो देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारा इंटरमीडिएट स्विच है। अगर आप इधर से इसको देखेंगे तो ये पता नहीं चलेगा कुछ भी नहीं। अगर आपको video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक करें, channel को subscribe कर दें इसी तरीके का इलेक्ट्रिकल वीडियो देखने के लिए। तो देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है यहाँ पे वन और टू और थ्री और फोर। इसमें फोर टर्मिनल है, जिसमें फोर टर्मिनल होता है वो हमारा इंटरमीडिएट स्विच होता है। तो इंटरमीडिएट स्विच कुछ इस तरीके का होता है और देख सकते हैं टेन एम्पियर का है। ओके, और इस सब का Connection के बारे में video डल चुका है, वो डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो आपको आई बटन में डाल दूंगा, वहां से भी आप देख सकते हैं। ये इंटरमीडिएट स्विच हो गया हमारा। और ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये कुछ इसमें इंडिकेटर है, तो देख सकते हैं ये हमारा इंडिकेटर है और ये भी सेम स्विच देखने में लगता है, सिर्फ इसमें इंडिकेटर है। तो इसको पलटने के बाद पता चलता है ये कौन सा स्विच है। तो देख सकते हैं फ्रेंड, वो तीन स्विच जो आपको बताएं उसमें न्यूट्रल नहीं आता है, इसमें न्यूट्रल आएगा। इसको बोलते हैं डीपी स्विच। यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारा यहाँ पर लिखा हुआ है, ये हमारा डीपी स्विच है। डीपी का मतलब होता है friend double pole. Double pole क्या होता है वो भी आपको बता दें, एक तरफ फेस आएगा, एक तरफ न्यूट्रल आएगा, इसके लिए इसको डबल पोल बोलते हैं। इसका शॉर्ट में होता है डीपी। तो देख सकते हैं वन, इधर भी वन, एल, इधर एन का वन, मतलब इधर फेस इधर न्यूट्रल। ओके, और इसमें लोड भी लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप यहाँ पे लोड लिखा है, ये हमारा लोड है। हमारा यहाँ से जो भी हम कुछ यूज करेंगे तो इसको लगाते कहाँ पे वो भी आपको बता दें। इसको लगाते हैं जैसे गीजर उजर के लिए अगर लगाना होता है तो हम इसको लगा सकते हैं। ये हमारा ट्वेंटी एम्पियर का है, तो इधर से जो हम आउट वायर निकालेंगे तो हमारा इधर ही से निकलेगा, इधर फेस इधर न्यूट्रल। ये देख सकते हैं यहाँ लोड लिखा हुआ है। ओके, इसको यूज करते हैं, गीजर के लिए भी यूज कर सकते हैं और इसमें इंडिकेटर भी जलता है, जब इसको ऑन करेंगे तो इंडिकेटर जलेगा। और ये स्विच देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारा इंडिकेटर, ये वाला भी इंडिकेटर वाला है, तो इसमें फ्यूज के साथ है, ये देख सकते हैं ये हमारा इसमें फ्यूज भी है, इधर से फ्यूज डलेगा तो फ्यूज भी हमारा अगर ज़्यादा ओवरलोड या कुछ हुआ तो फ्यूज भी हमारा उड़ सकता है, तो इससे हमारा जो चीज़ लगाएंगे वो बच सकता है। तो ये फ्यूज वाला स्विच है, ये भी डबल ही पोल है, ये देख सकते हैं। इसमें भी डीपी लिखा हुआ है, ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये भी डीपी, ये भी डबल पोल है। तो इसमें भी देख सकते हैं लोड इधर लिखा हुआ है और यहाँ भी देख सकते हैं लोड लिखा हुआ है। तो यहाँ हमारा जो आएगा मेन वायर आएगा, जो मेन हमारा आ रहा है, यहाँ फेस आएगा और इधर हमारा न्यूट्रल आएगा। और ये देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ एल लिखा हुआ है, यहाँ से जो आउट वायर निकलेगा यहाँ से वो निकलेगा, और ये देख सकते हैं यहाँ से न्यूट्रल निकलेगा। और बच गया हमारा ये, इसमें भी अर्थ डाल सकते हैं और अर्थ वायर हम इसमें भी डाल सकते हैं। इसको कुछ इस तरीके से यूज करते हैं, इसका यूज भी बता दिए आपको। और ये जो हमारा है, ये जो हमारा है, ये देख सकते हैं दोनों डबल पोल है, दोनों हमारा डीपी स्विच है, तो दोनों का यूज आपको बता दिए। और अगर आपको एक जगह से लाइट ऑन ऑफ करना है, एक जगह से अगर आपको लाइट ऑन ऑफ करना है तो हम ये स्विच यूज करेंगे, ये नॉर्मल स्विच है हमारा। अगर आपको दो तीन जगह से यूज करना है तो देख सकते हैं ये स्विच फिर हम नहीं यूज करेंगे। दो जगह से अगर हमको यूज करना है तो हम ये टू वे का यूज करेंगे, दो टू वे यूज करेंगे, तो एक टू वे इधर एक टू वे इधर। दो, दो जगह से अगर लाइट हमको बंद चालू करना है तो उसके लिए हम ये टू वे स्विच यूज करेंगे, दो पीस। ओके, और अगर हमको तीन जगह से ऑन ऑफ करना है, मतलब तीन जगह से, तो हम बीच में एक लगाएंगे, देख सकते हैं ये हमारा बीच में एक इंटरमीडिएट आएगा। और एक देख सकते हैं इधर ये टू वे नहीं है, लेकिन एक एग्जांपल बता रहा हूँ आपको, ये हमारा इधर टू वे आएगा और एक हमारा इधर टू वे आएगा, बीच में इंटरमीडिएट। तो इससे हमको फ़ायदा ये होगा, हम तीन जगह से इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। अगर थ्री फ्लोर से थ्री फ्लोर पे एक एक स्विच लगा हुआ है तो हर फ्लोर से हम ऑन ऑफ कर सकते हैं, इससे ये फ़ायदा होता है। ये हमारा, इसके लिए हम इंटरमीडिएट का यूज करते हैं। टू वे का अगर आप दो यूज करेंगे तो दो ही जगह से ऑन ऑफ कर सकते हैं, तीसरा जगह से नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए हमको तीन जगह, चार जगह, पाँच जगह से यूज करना है तो बीच में हमको पूरा डालना पड़ेगा इंटरमीडिएट। इसका वायरिंग कैसे होता है इस पर वीडियो बना चुका हूँ, वो वीडियो आप जाके डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हमारा शॉर्ट चैनल बनाया हुआ इलेक्ट्रिकल से ही रिलेटेड, उस पर वीडियो डाले, उसको सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें। Okay, thank you.